हे नमस्कार दोस्तों तो आज के वीडियो में हम जो यहाँ पर fire boltt के दो स्मार्ट वॉचेस का कंपैरिजन करने वाले हैं। तो मेरे पास जो यहाँ पर fire boltt के दो स्मार्ट वॉचेस हैं, एक जो अभी रिसेंटली जो लॉन्च हुआ था fire boltt supreme और एक जो मेरे पास स्मार्ट वॉच है वो यहाँ पर fire boltt ring. तो आज के वीडियो में जो हम इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का कंपेरिजन करने वाले हैं और देखने वाले कि कौन सा जो स्मार्ट वॉच है बेस्ट और वैल्यू फॉर मनी है। तो वीडियो को जो है बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो आज के मेन टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूंगा कि आप जो हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं आपको daily top product, best deals और ऑफर्स वगैरह बताता रहता हूं। तो उसका भी लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहे तो हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के मेन टॉपिक की तरफ। तो चलिए पहले जो मैं यहाँ पर दोनों स्मार्ट वॉच के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो मैं यहाँ पर fire boltt supreme smart watch के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है कुछ इस टाइप का डिजाइन वॉच में देखने को मिलता है। दिखने में जो स्मार्ट वॉच है काफी स्टाइलिश और काफी सिमिलर भी है एप्पल वॉच से। तो जो वॉच का डिजाइन है वो तो काफी बढ़िया है। अगर हम इसके जो है बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको जो है मेटल बॉडी देखने को मिलता है। तो बिल्ड क्वालिटी भी जो है काफी सॉलिड है स्मार्ट वॉच की। मेटल बॉडी होने की वजह से जो इसका जो वेट है थोड़ा सा ज्यादा है, 51 ग्राम्स के आसपास जो इसका वेट है। नेक्स्ट अगर हम इसके स्ट्रैप के बारे में बात करें तो स्ट्रैप की जो क्वालिटी है वो भी जो मुझे ठीक लगी, अच्छी खासी क्वालिटी का आपको यहाँ पर स्ट्रैप प्रोवाइड किया गया है। लेकिन जो स्ट्रैप है थोड़े से और ज्यादा स्मूथ होने चाहिए थे। और साइड में आपको एक बटन प्रोवाइड किया गया है। पीछे की तरफ आपको यहाँ पर fire boltt की ब्रांडिंग मिल जाती है, सभी सेंसर्स वगैरह दिए गए हैं, चार्जिंग पिन आपको पीछे की तरफ देखने को मिलती है। और इसमें आपको जो है डी अटैचेबल स्ट्रैप प्रोवाइड किया गया है, तो स्ट्रैप को अगर चेंज करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर जो है fire boltt ring smart watch के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी जो आपको ऑलमोस्ट सेम ही डिजाइन देखने को मिलता है। दोनों स्मार्ट वॉचेस में जो आपको ऑलमोस्ट सेम डिजाइन दिया गया है जो कि एप्पल वॉच से इंस्पायर है। तो fire boltt ring smart watch का जो डिजाइन है वो भी जो मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगा, क्योंकि इसे जो मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और supreme के तो जो मैं अभी दो तीन दिन से यूज कर रहा हूँ। तो fire boltt ring में भी जो आपको डिजाइन काफी बढ़िया प्रोवाइड किया गया है। नेक्स्ट अगर मैं इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो इसमें भी जो आपको यहाँ पर सेम जो है मेटल बॉडी देखने को मिलता है। तो बिल्ड क्वालिटी जो है काफी अच्छी है इसकी भी। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर स्ट्रैप के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको जो है थोड़े बहुत स्मूथ जो है यहाँ पर स्ट्रैप प्रोवाइड किया गया है। तो स्ट्रैप की जो क्वालिटी है वो जो है मुझे पर्सनली काफी अच्छी लगी इसमें। और बात करें तो साइड में आपको एक जो है बटन दिया गया है, पीछे की तरफ आपको यहाँ पर fire boltt की ब्रांडिंग मिल जाती है, सभी सेंसर्स वगैरह पीछे की तरफ दिए गए हैं, चार्जिंग पिन आपको देखने को मिल जाता है। और इसमें भी आपको जो है डी अटैचेबल स्ट्रैप मिलता है, अगर आपको स्ट्रैप को चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पर दोनों ही स्मार्ट वॉच के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो दोनों में आपको ऑलमोस्ट सेम डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलता है, ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है यहाँ पर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों स्मार्ट वॉच जो है उतने ज्यादा स्लिम नहीं है, थोड़े से जो आपको यहाँ पर मोटा जो है बॉडी देखने को मिलता है स्मार्ट वॉच में। और स्ट्रैप का साइज वगैरह देख सकते हैं, उतना ज्यादा कुछ यहाँ पर डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा दोनों स्मार्ट वॉच में। तो बिल्ड और डिजाइन दोनों का ऑलमोस्ट सेम ही हम बोल सकते हैं। तो चलिए अब जो हम यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं। और सबसे पहले जो हम यहाँ पर fire boltt supreme smart watch के डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो इस वॉच में जो आपका यहाँ पर 1.79 इंच का अल्ट्रा एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आपको three sixty eight into four फोर एट पिक्सल का रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है और आपका यहाँ पर 96 percent screen to body ratio भी जो है प्रोवाइड किया गया है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर fire boltt ring smart watch के डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इसमें जो आपका पर 1.7 इंच का एचडी डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आपको 240 फोर्टी टू पिक्सल का रेजोल्यूशन मिल जाता है। और बात करें तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले में भी जो है थोड़ा कलर्स में डिफरेंस देखने को मिलता है। जो fire boltt supreme smart watch है, उसमें आपको कलर जो है काफी ब्राइट और काफी डार्क कलर्स देखने को मिलता है, जबकि fire boltt ring smart watch में जो कलर्स है काफी डल देखने को मिलते हैं। तो जो डिस्प्ले में कलर्स वगैरह है उसमें जो है fire boltt supreme काफी अच्छा परफॉर्म करता है, काफी बढ़िया से जो है कलर्स आपको देखने को मिलते हैं, जबकि fire boltt ring smart watch में जो है काफी फीके कलर्स आपको देखने को मिलेंगे डिस्प्ले पर। क्योंकि जो fire boltt ring smart watch है उसमें आपको रेजोल्यूशन जो है थोड़ा सा कम दिया गया है, जबकि fire boltt supreme में आपको जो है थोड़ा सा ज्यादा मिलता है रेजोल्यूशन। और इन दोनों स्मार्ट वॉच में आपको यहाँ पर सेम टाइप का ही जो है मेन्यू दिया गया है, लेकिन जो fire boltt supreme smart watch का जो मेन्यू है काफी लैग होता है, मतलब थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर लैग देखने को मिलता है यूज करते टाइम मेन्यू को। लेकिन जो fire boltt ring smart watch है उसमें जो ये वाला मेन्यू काफी स्मूथली वर्क करता है, जो कि मुझे काफी अच्छा लगा। तो ये जो है थोड़ा सा बेटर हो सकता था fire boltt supreme smart watch में। और नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर जो है ब्राइटनेस के बारे में बात करें तो दोनों स्मार्ट वॉच में जो है ब्राइटनेस मुझे सेम ही लगा, ऑलमोस्ट सेम ब्राइटनेस आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इंडोर में जो है काफी अच्छे से विजिबल हो जाते हैं दोनों स्मार्ट वॉच, और आउटडोर में भी जो है इनका जो ब्राइटनेस है ठीक लगा मुझे। और दोनों स्मार्ट वॉच में जो टच रिस्पॉन्स है वो भी जो मुझे अच्छा लगा, अच्छा खासा टच रिस्पॉन्स आपको यहाँ पर दोनों स्मार्ट वॉच में देखने को मिलता है। और डिस्प्ले के साइज में भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिलता है। जो fire boltt supreme का जो डिस्प्ले थोड़ा सा बड़ा है साइज में और आपको यहाँ पर बेजल्स भी जो है थोड़े से कम देखने को मिलते हैं। लेकिन fire boltt ring smart watch का जो डिस्प्ले है थोड़ा सा छोटा है साइज में और आपको बेजल्स भी जो है थोड़े से ज्यादा देखने को मिलते हैं अगर हम इसे कंपेयर करें fire boltt supreme से तो। और बात करें तो fire boltt supreme smart watch में आपको यहाँ पर स्क्रीन ऑफ टाइम को भी जो है मैनुअली सेट करने का ऑप्शन दिया गया है, तो मैक्सिमम जो आप यहाँ पर ट्वेंटी फाइव सेकंड तक डिस्प्ले को ऑन रख सकते हो। और आपका यहाँ पर रिस्ट सेंस कंट्रोल करने का भी ऑप्शन दिया गया कि डिस्प्ले जो है कितना जल्दी ऑन होना चाहिए, जैसे कि दो सेकंड, तीन सेकंड, पांच सेकंड, ये वाला ऑप्शन भी आपको इस वॉच में दिया गया है सेट करने के लिए। लेकिन ये दोनों ही ऑप्शन जो आपका यहाँ पर fire boltt ring smart watch में नहीं प्रोवाइड किए गए हैं। और यहाँ पर दोनों स्मार्ट वॉच में जो रिस्ट सेंस वाला फीचर प्रोवाइड किया गया है वो भी जो है काफी बढ़िया से वर्क करता है, डिस्प्ले जो यहाँ पर इंस्टेंटली ऑन हो जाता है। और बात करें तो fire boltt supreme में आपको यहाँ पर जो है रोटेटिंग बटन प्रोवाइड किया गया है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप जो मेन्यू है उसे छोटा बड़ा कर सकते हो, वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो। लेकिन ऐसा कुछ भी फीचर जो आपको यहाँ पर fire boltt ring में देखने को नहीं मिलेगा। तो ओवरऑल अगर यहाँ पर जो है डिस्प्ले के बारे में बात करें तो डिस्प्ले जो है ऑब्वियसली जो fire boltt supreme है उसका बेटर है fire boltt ring से, क्योंकि fire boltt supreme में आपको बड़ा डिस्प्ले मिलता है, रेजोल्यूशन थोड़ा अच्छा है, यहाँ पर कलर्स वगैरह काफी अच्छे से देखने को मिलते हैं, ब्राइटनेस वगैरह भी ठीक है। लेकिन जो इसका मेन्यू है वो थोड़ा सा लैग करता है, वो थोड़ा सा बेटर हो जाता है तो और अच्छा होता है इसका डिस्प्ले। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर वॉच फेसेस के बारे में बात करें तो दोनों स्मार्ट वॉचेस में आपको यहाँ पर तीन से चार जो है इनबिल्ट वॉच फेसेस प्रोवाइड किए गए हैं। लेकिन जो इनका ऐप है उनमें आपको काफी सारे वॉच फेस के ऑप्शन मिल जाते हैं और आप यहाँ पर कस्टमाइजेबल वॉच फेस वगैरह भी यूज कर सकते हो। तो चलिए अब जो हम यहाँ पर स्पोर्ट्स मोड के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो हम यहाँ पर fire boltt supreme smart watch के जो है स्पोर्ट्स मोड के बारे में बात करते हैं तो इस वॉच में आपको यहाँ पर जो है twenty different sports mode provide किए गए हैं एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए, जैसे कि walking, running, cycling, cricket, baseball, football. तो इस तरह के आपको यहाँ पर ट्वेंटी स्पोर्ट्स मोड मिल जाएंगे जो कि आप अपना एक्टिविटी के हिसाब से यूज कर पाओगे। और मैंने जो इसमें तीन चार स्पोर्ट्स मोड वगैरह भी टेस्ट किए थे तो काफी आपको ऑलमोस्ट जो एक्यूरेट रिजल्ट ही देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से मैं आपको एक स्पोर्ट्स मोड भी जो ओपन करके दिखा देता हूँ। तो जो वॉकिंग वाला स्पोर्ट्स मोड है उसे मैंने यहाँ से ओपन कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिविटी के डिटेल्स जो आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से देखने को मिलते हैं। और अगर आपको यहाँ पर स्पोर्ट्स मोड को कैंसिल करना है तो जो आपका यहाँ पर फिजिकल बटन दिया गया है उसे प्रेस करके यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड को भी कैंसिल कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर जो है fire boltt ring smart watch के स्पोर्ट्स मोड के बारे में बात करें तो इस वॉच में आपको यहाँ पर एट डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड जो है प्रोवाइड किए गए हैं, जो यहाँ पर walking, running, cycling, skipping, badminton, basketball, football और स्विमिंग। तो इस वॉच में भी जो है मैंने एक दो स्पोर्ट्स मोड जो है ट्राई किए हुए और इसमें भी आपको जो है ऑलमोस्ट एक्यूरेट रिजल्ट ही देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से मैं आपको एक स्पोर्ट्स मोड भी जो है ओपन करके दिखा देता हूँ। तो जो रनिंग वाला स्पोर्ट्स मोड है उसे मैंने यहाँ से ऑन कर दिया है। तो जो एक्टिविटी के डिटेल्स है इस वॉच में आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप से देखने को मिलते हैं। और अगर आपको स्पोर्ट्स मोड को कैंसिल करना है तो जो आपको यहाँ पर फिजिकल बटन दिया गया है उसे प्रेस करके आप यहाँ पर से स्पोर्ट्स मोड को भी कैंसिल कर सकते हैं। तो स्पोर्ट्स मोड के मामले में जो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्पोर्ट्स मोड के मामले में भी जो है fire boltt supreme में आपको थोड़े से ज्यादा स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। और बात करें तो इन दोनों स्मार्ट वॉच में आपको यहाँ पर जो है twenty four into seven heart rate monitor sensor भी प्रोवाइड किया गया है। तो चलिए अब उसे हम टेस्ट कर लेते हैं एक बार ऑक्सीमीटर के साथ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो है fire boltt supreme smart watch का हार्ट रेट जो है कंपेयर करते हैं ऑक्सीमीटर के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑक्सीमीटर में जो है 93 और 95 के आसपास ही शो कर रहा है और वॉच में अभी भी मेजरिंग हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉच में भी जो है 93 के आसपास ही शो कर रहा है। तो ऑलमोस्ट एक्यूरेट आपको देखने को मिलता है वॉच में हार्ट रेट। तो चलिए अब जो हम यहाँ पर जो है fire boltt ring smart watch का हार्ट रेट भी जो है कंपेयर कर लेते हैं ऑक्सीमीटर के साथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑक्सीमीटर में जो है 85 के आसपास शो कर रहा है और वॉच में भी मेजरिंग हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉच में भी जो है 84 और 85 के आसपास ही शो कर रहा है। तो इसमें भी जो आपका हार्ट रेट ऑलमोस्ट एक्यूरेट देखने को मिलता है। और बात करें तो इन दोनों स्मार्ट वॉच में आपका यहाँ पर एसपीओ सेंसर भी प्रोवाइड किया गया है, तो उसे भी हम कंपेयर कर लेते हैं ऑक्सीमीटर के साथ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो है fire boltt supreme smart watch का एसपीओ जो है टेस्ट करते हैं। तो ऑक्सीमीटर में जो यहाँ पर 98 और 99 के आसपास एसपीओ शो कर रहा है और वॉच में आप देख सकते हैं वॉच में भी जो है 98 और 99 के आसपास ये एसपीओ शो कर रहा है। तो एसपीओ भी जो आपको ऑलमोस्ट एक्यूरेट देखने को मिलता है supreme में। नेक्स्ट अगर यहाँ पर fire boltt ring smart watch का एसपीओ भी जो है टेस्ट कर लेते हैं एक बार। तो ऑक्सीमीटर में जो यहाँ पर 98 और 99 के आसपास जो यहाँ पर एसपीओ शो कर रहा है और वॉच में भी जो है 98 और 99 के आसपास ही शो कर रहा है। तो एसपीओ इसमें भी जो आपको काफी हद तक एक्यूरेट देखने को मिलता है। और बात करें तो fire boltt ring smart watch का जो यहाँ पर हार्ट रेट और एसपीओ है वो नीचे रखने पर भी वर्क करता है, मतलब हार्ट रेट या फिर एसपीओ ऑन करके वॉच को नीचे भी रख देते हो तो ये जो है मेजर कर लेगा। लेकिन जो fire boltt supreme smart watch है मुझे अभी अभी जो है मैं एक दो दिन से इसे यूज कर रहा हूँ, लेकिन इसका जो हार्ट रेट है फिर एसपीओ जो है नीचे रखने पर वर्क नहीं करता है, जो कि मुझे काफी अच्छा लगा। और बात करें तो fire boltt supreme smart watch में आपको यहाँ पर जो है बीपी मॉनिटर भी प्रोवाइड किया गया है, जो कि काफी बढ़िया से वर्क करता है, लेकिन कितना एक्यूरेट है ये कंफर्म नहीं है अभी। और मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है ऐसे फीचर्स जैसे कि एसपीओ हो गया, हार्ट रेट या फिर बीपी मॉनिटर हो गया, ऐसे फीचर्स के लिए जो आपको यहाँ पर स्मार्ट वॉचेस पर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं होना चाहिए। और बात करें तो fire boltt ring smart watch में आपको यहाँ पर जो है गाइडेड ब्रीदिंग का भी ऑप्शन दिया गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी ऑप्शन आपको यहाँ पर fire boltt supreme में देखने को नहीं मिलता। और इन दोनों स्मार्ट वॉचेस में आपको यहाँ पर स्लीप मॉनिटर का भी ऑप्शन दिया गया है, तो स्लीप से रिलेटेड डाटा वगैरह भी आप ट्रैक कर पाओगे वॉच में।
नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर नोटिफिकेशन के बारे में बात करें तो दोनों स्मार्ट वॉच में आपको सभी टाइप के नोटिफिकेशन देखने को मिलते हैं और नोटिफिकेशन जो है आपको काफी इंस्टेंटली देखने को मिलते हैं वॉच में। और अगर आपको यहाँ पर कोई व्हाट्सएप पर कॉल करता है तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा दोनों स्मार्ट वॉच में। और ऑब्वियसली कॉल नोटिफिकेशन भी आपको दोनों स्मार्ट वॉच में मिलते हैं, तो यहाँ से आप जो है कॉल को रिजेक्ट या फिर कॉल को साइलेंट कर सकते हो। लेकिन जो fire boltt ring smart watch है, ये जो एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, तो इससे आप जो है कॉल को एक्सेप्ट करके डायरेक्ट बात भी कर सकते हो कॉल पर। और fire boltt ring smart watch से जो है डायरेक्टली कॉल वगैरह भी आप कर सकते हो वॉच से और बात भी कर सकते हो वॉच से ही। तो यहाँ पर आप जो है कॉलिंग का थोड़ा सा सैंपल देख सकते हैं fire boltt ring smart watch का।
कौन?
अरे मैं रे श्रीकांत,
हाँ बोल बोल।
क्या कर रहा?
नए नए नंबर उससे कर रहा क्या रे फ़ोन?
अरे बैलेंस नहीं था रे, क्या कर रहा?
हाँ, कुछ भी नहीं कर रहे भाई, गाँव में हूँ मैं तो, बारिश हो रहा बहुत खतरनाक।
कब आता रे? और कुछ बेसिक से फीचर के बारे में बात करें तो दोनों स्मार्ट वॉच में आपको यहाँ पर जो है वेदर अपडेट का भी ऑप्शन दिया गया है, टाइमर का ऑप्शन मिल जाता है, स्टॉप वॉच का भी जो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है और अलार्म का जो ऑप्शन है आपको fire boltt ring में मिलता है, लेकिन fire boltt supreme में आपको यहाँ पर अलार्म का जो ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो चलिए अब जो हम यहाँ पर बैटरी लाइफ के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर fire boltt supreme smart watch के जो है बैटरी लाइफ के बारे में बात करते हैं। तो कंपनी ने तो जो यहाँ पर कहाँ पर भी जो है बताया नहीं कि कितने एमएच की बैटरी जो इसमें यूज की गई है, लेकिन अगर आप इसे नॉर्मल यूज करते हो तो आपको यहाँ पर जो है एट डेज तक का बैटरी लाइफ मिल जाएगा और फिफ्टीन डेज तक का आपको यहाँ पर स्टैंड बाय टाइम दिया गया है। लेकिन अगर मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करें तो ये वाला जो स्मार्ट वॉच है अगर आप नॉर्मल यूज करते हो तो मेरे हिसाब से छह से सात दिन चल सकता है और थोड़ा बहुत हेवी यूज करोगे तो चार से पांच दिन चल सकता है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर जो है fire boltt ring smart watch के बैटरी लाइफ के बारे में बात करें तो इसमें आपको छह से सात दिन तक का जो है बैटरी लाइफ मिल जाता है नॉर्मल यूज पर। लेकिन अगर आप इसमें जो है ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर यूज करोगे, थोड़ा बहुत हेवी यूज करोगे वॉच को, तो एक से दो दिन तक चल सकता है। Obviously fire boltt ring smart watch जो है एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, तो बैटरी लाइफ आपको इसमें थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। और बात करें तो fire boltt supreme smart watch जो है यहाँ पर three A T M water resistant है और fire boltt ring जो है यहाँ पर I P sixty seven water resistant है। तो ये था इन दोनों स्मार्ट वॉच का एक डिटेल कंपैरिजन। लास्ट में अगर मैं यहाँ पर दोनों स्मार्ट वॉच के प्राइस की बात करें तो fire boltt supreme smart watch जो है अभी जो अमेजॉन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल था उसमें जो है तीन हजार आठ सौ रुपए में मिल रहा था, बट अभी इसका प्राइस इंक्रीज हो चुका है तो काफी ज्यादा हो चुका है, चार हजार पांच सौ रुपए के आसपास आपको ये वाला स्मार्ट वॉच देखने को मिलेगा। और fire boltt ring तो आपको पता ही होगा पांच हजार रुपए के प्राइस में मिलता है, मतलब चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। तो ओवरऑल अगर मैं यहाँ पर जो है दोनों स्मार्ट वॉच के बारे में बात करें तो फिर से मैं आपको स्पेक्स बता के जो है बोर नहीं करूंगा। अगर मैं यहाँ पर दोनों के स्मार्ट वॉच के बारे में बात करें तो बिल्ट और डिजाइन तो आपको दोनों में सेम ही मिलता है, एक टाइप का ही डिजाइन दिया गया है, लेकिन डिस्प्ले के मामले में जो है डेफिनेटली fire boltt supreme थोड़ा सा बेटर है। और स्पोर्ट्स मोड वगैरह भी आपको यहाँ पर fire boltt supreme में थोड़े से ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आपको जो है यहाँ पर एक Bluetooth calling smart watch purchase करना है तो आप यहाँ पर जो है fire boltt ring या फिर fire boltt talk के साथ जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पर जो है ब्लूटूथ कॉलिंग वाला फीचर नहीं चाहिए तो यहाँ पर आप जो है fire boltt supreme या फिर fire boltt मैक्स के साथ जा सकते हैं इजीली। तो बस सही था दोस्तों आज का वीडियो। होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर देना।